So hello guys welcome back to my another video मेरा नाम है रोहन एंड आप देख रहे हो Techy R and Vivo is back with their V30 series जी हाँ मतलब V30 and 30 Pro तो ऑलरेडी उन्होंने लॉन्च कर दिए थे, उस पर मैंने डिटेल वीडियो भी बनाई है डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। वॉच आउट कर लेना। बट अब वीवो आ रहा है अपनी V30e के साथ में, यानी कि एक लाइटर वर्जन रहता है। तो बात करेंगे आज इस वीडियो में इसी स्मार्टफ़ोन के बारे में। ठीक है मतलब कुछ चीज़ें अच्छी भी हैं बट कुछ चीज़ें यार बुरी भी हैं। क्या क्या है इस फ़ोन की पूरी कहानी बता दूँगा आपको मैं आगे। लॉन्चिंग का बताऊँ तो यही सेकंड ऑफ़ मे ये स्मार्टफ़ोन इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया जाएगा। ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों स्टोर्स पर देखने को मिल जाएगा। एंड उसके हफ़्ते बाद ही I think इसकी सेल भी स्टार्ट हो जाएगी। सो, क्या है इस फ़ोन की सारी इंफॉर्मेशन बताऊँगा आपको आज की इस वीडियो में। सो, बिना टाइम वेस्ट किया जल्दी से वीडियो को कर लेते हैं शुरू एंड शुरू कर लेते हैं डिज़ाइन एंड बिल्ड के साथ जो कि आप लोगों के सामने। एंड मैं बहुत बार इवन लगातार ये चीज़ बता चुका हूँ कि बड़ा सा यार कैमरा सर्कल अब मतलब अच्छा नहीं लगता यार। बाकी आप लोगों की क्या राय है वो आप लोगों की मर्ज़ी। बाकी हाँ कलर्स इसमें काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। एक तो कलर इसमें आपको वही देखने को मिलता है मतलब थोड़ा मेहरून से टाइप का, जो कि इनकी V29e में भी आपको मिलता था। बट एक यार ये वाइट कलर इसमें मुझे बड़ा ही अट्रैक्टिव लगा है। ये कलर देखने में मुझे यार काफ़ी अच्छा लगा। आप लोगों को कौन सा कलर पसंद आया है let me know in the comment section. बात कर लेते हैं फ़िज़िकल ओवरव्यू की, बिल्ड क्वालिटी की। सो प्लास्टिक की बैक रहने वाली है, प्लास्टिक का फ्रेम रहने वाला है। फ्रंट साइड पर इसमें आपको ग्लास प्रोटेक्शन मिल जाएगी, बट मेंशन वीवो ने कुछ नहीं किया है। सो I guess इसमें आपको वही स्कॉट एक्सटेंशन वाला ही ग्लास देखने को मिल जाएगा। बाकी ये स्मार्टफोन कर्व्ड डिस्प्ले के साथ में आने वाला है, सिंगल स्पीकर इसमें रहने वाला है, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट मिल जाएगा, 3.5 पॉइंट mm हेडफोन जैक नहीं मिलने वाला है, under display fingerprint scanner, nano SIM card इसमें आप डाल पाओगे, यानी कि ड्यूअल नैनो मेमोरी कार्ड का ऑप्शन नहीं मिलने वाला है। IP64 की रेटिंग के साथ ये स्मार्टफोन आपको देखने को मिलने वाला है। सो मतलब ठीक है यार, ड्यूअल स्पीकर भी दे देते तो इनका मतलब क्या ही चला जाता है यार। अब तो वाई सीरीज में भी ड्यूअल स्पीकर दे रहे हैं, तो वी सीरीज में देने में मतलब क्या यार, क्या नुकसान था वीवो का। बाकी यार एक तो इनमें N F C, I R blaster ये चीज़ें भी आपको देखने को नहीं मिलती, एक्स सीरीज में ही मिलती हैं। पता नहीं क्यों यार वीवो इन छोटी छोटी चीज़ों को भी इतना लग्जरी बना देता है कि अपने नॉर्मल फ़ोन्स में देता ही नहीं है। वैसे हम वी सीरीज़ की बात करें, नॉर्मल तो ये भी नहीं है। सो I guess इसमें वो चीज़ें भी यार होनी चाहिए थी, बट सैडली इसमें वो चीज़ें आपको देखने को नहीं मिलने वाली। बात कर लेते हैं डिस्प्ले की। सो डिस्प्ले से कोई शिकायत नहीं रहने वाली है, because इसमें आपको मिलने वाली है एक 6.78 इंच की फुल एच डी प्लस वाली एमोलेड डिस्प्ले एंड ये एक 10 बिट का एमोलेड पैनल होने वाला है, यानी कि up to 1 billion colours इसमें आपको देखने को मिल जाएँगे। बाकी 1300 निट्स की पीक ब्राइटनेस रहने वाली है, 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश रेट इस फोन में आपको देखने को मिल जाएगा। सो कंटेंट वॉचिंग में भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। डिस्प्ले का साइज काफी बड़ा देखने को मिल जाता है, सो यार हैंडलिंग में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, सिंगल हैंड यूज करने में आपको दिक्कत रहने वाली है।
बट अगर मैं बात करूं ओवरऑल एक्सपीरियंस की, so multimedia experience and gaming experience आपका इस डिस्प्ले के साथ में काफ़ी अच्छा होने वाला है। अब ज़रा बात कर लेते हैं इसके आगे कैमरास की। सो गाइस, इसमें आपको बैक साइड में ड्यूल कैमरा सेटअप देखने को मिलने वाला है, जहां पर आपको 50 मेगापिक्सल का इसमें आपको मेन कैमरा देखने को मिल जाएगा, जो कि आने वाला है Sony I M X double eight two के सेंसर के साथ में, एंड साथ में 8 मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल कैमरा भी देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ में इसमें आपको ओ I S का भी ऑप्शन देखने को मिलने वाला है। अब अच्छी बात क्या है कि इसमें वो 2 मेगापिक्सल वाला छोटा सा कैमरा नहीं डाला गया, 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा इस फोन में आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि अप टू 120 डिग्री तक का आपका एंगल भी कवर कर लेगा। अच्छी बात क्या है कि इसके front and back both camera से आप 4K video recording कर सकते हो। फ्रंट कैमरा की बात करूँ तो 50 मेगापिक्सल का एक छोटा सा पंच होल कैमरा इसमें आपको देखने को मिलने वाला है, जो कि आई ऑटो फोकस के साथ में आने वाला है। सो कैमराज वीवो के अच्छे होते हैं, कोई ज़्यादा दिक्कत परेशानी आपको कैमरा पार्ट को भी लेकर यहाँ पर नहीं आने वाली है। काफ़ी सारे इसमें आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं इनका, जैसे वेडिंग स्टाइल पोर्ट्रेट, उसी के साथ में इसमें आपको वो ऑरा लाइट भी देखने को मिल जाएगी, जो कि बड़ी सी एक रिंग लाइट है अपने कैमराज में आजकल डाल रहे हैं वी सीरीज में, वो भी इसमें आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि काफ़ी अच्छी एंड नॉर्मल फ्लैश से तो काफ़ी ज़्यादा लाइट प्रोड्यूस करती है। सो नाइट फोटोग्राफी इसमें आप अच्छी कर पाओगे। कैमरा को लेकर इसमें आपको कोई ज़्यादा दिक्कत परेशानी नहीं होने वाली है। अब ज़रा बात कर लेते हैं इसकी बैटरी एंड चार्जिंग की। सो इस फोन में आपको मिलने वाली है 5500 mAh की एक बड़ी सारी बैटरी। सो यार मतलब बैटरी के मामले में भी वो काफ़ी कमाल कर रहा है। और अच्छी बात यह है कि ये फ़ोन इतनी हैवी बैटरी होने के बाद भी काफ़ी स्लिम एंड काफ़ी आपको लाइट वेट देखने को मिलने वाला है। समवेयर अराउंड 180 के ग्राम इसका आपको वेट देखने को मिल जाएगा एंड 7.6 के नियर अबाउट इसके आपको M I, sorry, M M thickness देखने को मिल जाएगी। सो यार बैटरी एंड चार्जिंग को लेकर भी इसमें आपको कोई दिक्कत परेशानी नहीं होने वाली है। काफ़ी तगड़ा बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा, because इसका जो प्रोसेसर है वो भी गाइस आपको फोर एन एम की फैब्रिकेशन के ऊपर में मिलता है, जो कि आपकी बैटरी को और भी ज़्यादा बचाने वाला है। अब प्रोसेसर की बात हो गई है तो ज़रा बात कर लेते हैं प्रोसेसर के बारे में ही। सो गाइस इस स्मार्टफोन में आपको देखने को मिलने वाला है स्नैपड्रैगन 6 जेन 1 वाला प्रोसेसर, जो कि फोर एन एम की फैब्रिकेशन के ऊपर बेस्ड है। इसमें आपको मिलती है 2.2 गीगाहर्ट्ज़ की पीक क्लॉक स्पीड, चार कोर मिल जाएंगे 2.2 गीगाहर्ट्ज़ वाले, जो कि होने वाले हैं कोर्टेक्स ए सेवेंटी एट के, एंड चार कोर देखने को मिल जाएंगे 1.8 गीगाहर्ट्ज़ वाले, जो कि होने वाले हैं कोर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव के साथ में। एड्रीनो सेवन टेन वाला जीपीयू देखने को मिल जाएगा एंड नियर अबाउट 5.5 लाख इसका आपको एंटुटू स्कोर भी देखने को मिल जाएगा। परफॉर्मेंस अच्छी है, बट दिक्कत कहाँ है इसकी प्राइसिंग को लेके। बट अभी मैं कुछ नहीं बोलूंगा, वीडियो के एंड में इनकी थोड़ा अच्छे से बात करेंगे, ठीक है। सो इसमें आपको प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है जो कि आपको डिसेंट गेमिंग करा देगा, ज़्यादा दिक्कत परेशानी आपको नहीं होने वाली है। बात कर लेते कुछ और पॉइंट्स की। सो इस स्मार्टफोन में आपको देखने को मिल जाएगा Android 14 out of the box, उसी के साथ इनका फन टच ओएस 14 भी इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएगा एंड होप सो इसमें आपको 3 साल का एंड्रॉयड अपडेट भी देखने को मिल सकता है। वैसे 2 का तो मिल ही जाएगा, 3 का भी शायद से मिल सकता है, 2 का तो चलो लेके ही चलो तो मिलेगा ही, 3 का शायद से मिल सकता है। अब ज़रा बात कर लेते हैं इसके वेरिएंट्स की। सो इस स्मार्टफोन में गाइज दो वेरिएंट लॉन्च किए जाने वाले हैं, जो कि होने वाला है आठ एक सौ एंड साथ में आठ जीबी और दो सौ छप्पन जीबी रैम आप एक्सटेंड कर सकते हो, एट प्लस एट आप बढ़ा सकते हो, बट मेमोरी को इसमें आप एक्सटेंड नहीं कर सकते, यानी कि मेमोरी कार्ड का ऑप्शन इस स्मार्टफोन में आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। सो ये थी इस फोन की पूरी कहानी आप लोगों के सामने। बाकी यार अगर मैं बात करूँ इसकी प्राइसिंग की, सो समवेयर अराउंड जिसका बेस वेरिएंट होगा आठ एक सौ अट्ठाईस, वो यार आई गेस आपको पच्चीस से तीस या मैं अगर ज़्यादा डीपली बात करूँ सो I guess अट्ठाईस हज़ार की रेंज में देखने को मिल सकता है। एंड जो होने वाला है आठ दो सौ छप्पन, वो आपको तीस से बत्तीस या तैंतीस हज़ार तक देखने को मिल सकता है। बट जो मुझे लगता है वो अट्ठाईस हज़ार और तीस हज़ार ये इसकी प्राइसिंग रह सकती है, बिकॉज यार इससे ऊपर ये जाने भी नहीं चाहिए। अगर इससे ऊपर जाते हैं, नीचे आ जाए फिर तो यार मतलब काफ़ी अच्छी बात है, बट इससे ऊपर चले जाते हैं फिर तो बिल्कुल भी अच्छी डील नहीं होने वाली है। और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ यार, इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी एक यहाँ पर बड़ा ड्रॉबैक इसका बन के निकलने वाला है। बिकॉज यार अभी रिसेंटली वीवो ने अपना टी थ्री एक्स लॉन्च किया था, उस पर वीडियो बनाई थी, देख लेना वो भी, उसमें भी आपको सेम प्रोसेसर देखने को मिलता है। एंड वो फ़ोन की प्राइसिंग क्या है, चार एक सौ अट्ठाईस मिलता है साढ़े तेरह हज़ार में, छः एक सौ अट्ठाईस उसमें आपको देखने को मिलता है पंद्रह हज़ार में, एंड आठ एक सौ अट्ठाईस मिलता है साढ़े सोलह हज़ार में। और यहाँ पर आपको आठ एक सौ अट्ठाईस इसका अगर अट्ठाईस तीस हज़ार की रेंज में देखने को मिलेगा सेम प्रोसेसर के साथ में, तो यार मतलब क्या ही उसकी वैल्यू रह जाएगी यार। हाँ ठीक है, मतलब काफ़ी चीज़ें डिफरेंस हैं, बट डिफरेंस क्या है, उसमें आपको बैटरी काफ़ी तगड़ी देखने को मिलती है, बट उसमें क्या आपको कर्व डिस्प्ले नहीं मिलती, इसमें आपको डिस्प्ले कर्व्ड मिल जाएगी, कैमरा थोड़ा अच्छा मिल जाएगा, चार्जिंग स्पीड बढ़ जाएगी एंड लुक थोड़ी सी चेंज हो जाएगी। बाकी यार परफॉर्मेंस आपको दोनों में सिमिलर सी देखने को मिलने वाली है। आप उसमें आठ एक सौ अट्ठाईस परचेज करते हो साढ़े सोलह हज़ार का, इसमें आपको आठ एक सौ अट्ठाईस अगर पड़े अट्ठाईस तीस हज़ार का, तो यार मतलब कोई क्यों ही जाएगा यार इतना ऊपर एक सिर्फ उस चीज़ के लिए। मतलब जो हमें यार कर्व डिस्प्ले काफ़ी सारे ब्रांड्स हमें कम प्राइस में दे रहे हैं। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर Realme 12 की, तो यार 12 सीरीज़ भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर Realme 12 Pro 5G में भी आपको सेम प्रोसेसर देखने को मिलता है, उसका प्राइस भी आई गेस अराउंड चौबीस पच्चीस हज़ार की रेंज में ही आपको देखने को मिल जाता है। बट उसमें इससे यार काफ़ी अच्छी चीज़ें और भी आपको देखने को मिल जाती है, कैमरा उसका इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल जाता है। बाकी यार इस फ़ोन के लिए अट्ठाईस तीस हज़ार रुपये भी अगर मैं कहूँ तो यार मतलब काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। बाकी आप लोगों की क्या राय है इस फ़ोन के बारे में आप ज़रूर से कमेंट करके बता सकते हो। बाकी सेकंड ऑफ में ये स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में लॉन्च हो ही जाएगा, तब इसकी प्राइसिंग एक्चुअल वाली पता चल जाएगी। अगर आप ये वीडियो उसके बाद देख रहे हो तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइसिंग मैं वहां पर अपडेट कर दूंगा। फिलहाल के लिए आप लोग इस फोन को परचेस करना चाहोगे या नहीं, वेट कर रहे हो या नहीं, let me know in the comment section. मैं कोशिश करूंगा कि जब ये फोन लॉन्च हो तो एक हैंड्स ऑन वीडियो भी आप लोगों के लिए लेकर आऊं, बट वो देखने के लिए मेक श्योर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया हो। सो यार जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके वो बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर दो, ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे एंड आप कोई भी वीडियो मिस ना करो। बाकी यार मैं मिलता हूं आप लोगों से अपनी अगली किसी और वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।